क्या पवन सिंह का हाल भी राधे श्याम रसिया और गुड्डू रंगीला वाला होने वाला है? जी हाँ, आजकल तो पवन सिंह के बारे में सोशल मीडिया पर यही सारी खबरें चल रही हैं। तो चलिए बताते हैं किस लिए। अगर आप पवन सिंह के अच्छे वाले फ़ैन हैं तो ये वीडियो देखिए, और अगर आप पवन सिंह के अंधभक्त वाले फ़ैन हैं तो ये वीडियो बिल्कुल मत देखिए, क्योंकि आपको ये वीडियो चुभ सकती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को और आपको बताते हैं कि क्यों पवन सिंह के लिए आजकल सोशल मीडिया पर एक बात चल चुकी है, इनका हश्र राधे श्याम रसिया वाला होने वाला है। वही राधे श्याम रसिया जो एक ज़माने में भोजपुरी इंडस्ट्री को कई बेहतरीन गाने दे चुके हैं। हाँ, ये बात अलग है कि उनके गानों में अश्लीलता ज़्यादा होती थी, लेकिन उनके गाने एक समय पर भोजपुरी इंडस्ट्री में खूब बजा करते थे और लोगों के बीच भी खूब ज़्यादा उनके गानों की डिमांड रहा करती थी। लेकिन आज वो कहाँ है किसी को नहीं पता। कारण शराब का नशा, और यही नशा पवन सिंह को भी खाए जा रहा है, ऐसा कहना है पवन सिंह के उन फैंस का जो पवन सिंह के गायकी के फ़ैन हैं। आपको बता दें कि पवन सिंह अभी पिछले दिनों फिर लाइव आए। लाइव इसलिए आए क्योंकि फलाना वो फरार हो गए नहीं। होली के बाद भी यूट्यूब के म्यूज़िक ट्रेंडिंग में नंबर वन की पोजीशन पे था और आज भी वो नंबर वन की पोजीशन पे ही है। ये पवन के फैंस के लिए अच्छी बात है। टेन मिलियन व्यूज़ हो चुके हैं, ये भी अच्छी बात है क्योंकि बहुत जल्दी इस गाने ने टेन मिलियन व्यूज़ का आंकड़ा क्रॉस किया है। अब हम वो बात बोलने वाले हैं जो कि शायद पवन सिंह के अंधभक्तों को चुभ सकती है। वो इसलिए क्योंकि हमारा चैनल भी पवन सिंह के कई ऐसे न्यूज़ दिखा चुका है जिससे पवन सिंह के फैंस को गर्व होगा, और हमें भी कई बार हुआ क्योंकि पवन सिंह ने ऐसा कारनामा किया था और भोजपुरी इंडस्ट्री में एक नए आयाम को गढ़ रहे थे। अब पवन सिंह को भोजपुरी इंडस्ट्री से लोग बाहर भी जानते हैं, उनकी हिंदी इंडस्ट्री में भी पैठ है। लेकिन पवन सिंह अगर इस तरह से लाइव आते हैं और अपना ये रूप लोगों को दिखाते हैं जो कि लोग अमूमन स्टार्स दिखाना पसंद नहीं करते, ये रूप अगर लोगों को दिखाते हैं कि वो किस तरह से शराब के नशे में सिर्फ एक यूट्यूबर से डर गए हैं, लोग क्या सोचेंगे। जी हाँ, हाँ आप देख सकते हैं कि बॉलीवुड हो, हॉलीवुड हो, बहुत सारी बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज़ में कई हेटर्स भी होते हैं, लेकिन हेटर्स भी आपका प्रमोशन ही करते हैं। हाँ, ये बात और है कि पवन सिंह को प्रमोशन की ज़रूरत नहीं है। तो आपको ये भी बता दें कि जो पवन सिंह से बड़े स्टार्स हैं लाइक अमिताभ बच्चन, ऋतिक रोशन, शाहरुख खान, सलमान खान, उन्हें भी प्रमोशन की ज़रूरत नहीं होती, लेकिन उनके भी हेटर्स होते हैं, उन्हें भी ट्रोल किया जाता है। और आपको ये बता देते हैं, भोजपुरी इंडस्ट्री के बाहर अगर कोई भी भोजपुरिया स्टार्स को जानता है सबसे ज़्यादा, तो वो बाकायदा पवन सिंह को जानता है। और पवन सिंह के साथ काम करना भी चाहता है, लेकिन ये सारी हरकतें पवन सिंह के कैरेक्टर को धूमिल कर रही हैं, उसे नीचे गिरा रही हैं। सिर्फ एक यूट्यूबर के बहाने खेसारी लाल यादव पे तंज कसना और सिर्फ एक गाने को लेकर ट्रेंडिंग में पवन सिंह को ये सोचना जरूर चाहिए कि एक दिन में खेसारी लाल यादव के छह गाने ट्रेंडिंग में थे, जो कि किसी भी स्टार्स के लिए बहुत बड़ी बात होती है। आज तक हॉलीवुड, बॉलीवुड, टॉलीवुड किसी भी इंडस्ट्री में किसी भी एक स्टार का छः गाना एक दिन में ट्रेंडिंग में नहीं रहा है, जो कि खेसारी लाल यादव के नाम ये कीर्तिमान स्थापित हुआ है। आपको ये भी बता देते हैं कि पवन सिंह का गाना फलाना बो फरार भैनी, जो कि अश्लीलता से काफ़ी दूर है, इसे वो मुकाम मिला जो भोजपुरी इंडस्ट्री में अभी तक के जितने भी होली सॉन्ग इस साल रिलीज़ हुए हैं उसको नहीं मिला। गाना होली के बाद भी ट्रेंडिंग में है, ये भी एक सफलता है। ये पवन सिंह को समझना चाहिए कि अपनी इस सफलता को वो कहाँ ले जा रहे हैं, किस तरफ भुना रहे हैं। आपको ये बता दें कि एक सूरज को उगने में समय लगता है, लेकिन डूबने में उसे समय बिल्कुल नहीं लगता। भोजपुरी जगत की हॉट और मसालेदार गॉसिप के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।